दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। एग्जिट पोल आ चुके हैं। इसके पहले सभी पॉलिटिकल पार्टियों ने अपने अपने एनालिसिस निकाल लिए और उनके एजेंटों ने बतला दिया जो बूथ पे थे कि कुल मिलाकर के इंडी गठबंधन पर काफ़ी सीटें हार रही, काफ़ी राज्यों में हार रहे हैं, काफ़ी राज्यों में उनके खाते खुलने की भी समस्या आ गई है। ये सब देख के हताशा में राजनीतिक नेता हारने वाला दल आरोप लगाता है कि ईवीएम में गलती हो गई, इसके पहले बैलेट बॉक्स में गड़बड़ी बोला जाता था। मतलब जितने भी चुनाव परिणाम उन्नीस सौ सैंतालीस से बावन से अभी तक आए, सब में हारने वाले दल यही कह देते थे कि बेईमानी हुई। जब तक जीत रहे होते हैं, अगर मान लीजिए किसी राउंड में आगे हैं तो कहते नहीं बहुत बढ़िया चल रहा, और किसी राउंड में पीछे हो गए तो तुरंत कहने लगते लोग। ये मानसिकता है लोगों की, खासतौर राजनीतिक। इसको बहुत दूर कर दिया एक बिल्कुल आप समझ लीजिए ट्रांसपेरेंट तरीके से चुनाव आयोग ने बाकायदे इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें राजीव कुमार जी स्वयं मौजूद हुए, सभी अधिकारी उसमें मौजूद हुए, मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त तथा अन्य बड़े-बड़े अफसर अफसरान सब इकट्ठे हुए। उन्होंने बताया ऐसी कतई कोई बात नहीं है। ये भी बताया कि चुनाव जो है वो शांतिपूर्ण से बहुत अच्छे ढंग से, ये पहला चुनाव है जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा चुनाव है। दूसरी बात, सबसे कम जगह पुनर्मतगणना की मांग हुई है। इसके पहले ये जितनी बार इस बार हुई, इसके पहले इससे दस गुनी ज़्यादा दो हज़ार उन्नीस में हुई थी, उससे ज़्यादा दो हज़ार चौदह में, और दो हज़ार नौ में तो काफ़ी बड़े जगह अनियमितताओं की घोषणाएं हुई थी और अनियमितताओं की बातें कही गई थी। देखिए, मुख्य चुनाव आयुक्त ने बाकायदे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें सभी लोग थे। राजीव कुमार जी ने बड़े विस्तार से बताया और उन्होंने ये भी कह दिया कि कोई ऐसा नहीं बचा है जिसका हेलीकॉप्टर ना चेक हुआ हो। कोई भी ऐसा, चाहे मंत्री हो चाहे जितना बड़ा हो, सबका हेलीकॉप्टर। ये मैसेज था जो टीम में काम कर रही है वह डरेगी नहीं। इसका नतीजा रहा कि दस हज़ार करोड़ का अमाउंट पकड़ा गया, दस हज़ार करोड़ रुपए का अमाउंट पकड़ा गया इस चुनाव में, और वो सब सरकारी खाते में गया। दस हज़ार करोड़ रुपया का बहुत बड़ा अमाउंट है जो पकड़ा गया। दूसरी आपको बताना है कि कुछ लोगों ने अफवाह उड़ानी शुरू कर दी कि लापता चुनाव अधिकारियों के लिए लापता, उसका भी उन्होंने बाकायदे राजीव कुमार जी ने जवाब दिया है। राजीव कुमार जी ने खास तौर से मुख्य चुनाव आयुक्त ने जो भ्रांतियां थीं उनको दूर किया, विद प्रूफ दूर किया। अब सभी लोग सेटिस्फाइड हैं, खास तौर से पॉलिटिकल पार्टियों के भी प्रतिनिधि थे, सब लोगों ने उस समय हामी भरी और उन्होंने बताया कि लोकसभा चुनाव के नतीजे आने से एक दिन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार जी ने चुनाव आयोग के खिलाफ हुए लापता सज्जनों के दावे का खंडन करते हुए कहा कि वे कभी बाहर नहीं थे। उन्होंने कहा, हमने अपने प्रेस नोट के जरिए संवाद करना चुना, जिनमें से सौ से ज़्यादा मतदान के दौरान जारी किए गए थे। ये उन्होंने बाकायदे सब बतलाया राजीव कुमार जी ने। सबसे बड़ी बात इसमें ये रही कि आप ये देखिए कि विश्व का, वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिकॉर्ड हुआ है, जिसमें टोटल जो है चौंसठ करोड़ बीस लाख लोग, चौंसठ करोड़ बीस लाख जी, इतनी बड़ी आबादी है कि जी जी ट्वेंटी के जो लोग हैं उनके जितने मतदाता हैं उससे भी ढाई गुने ज़्यादा मतदाता हमारे यहाँ मतदान किए हैं। जितनी उन कंट्रियों के जी ट्वेंटी की पॉपुलेशन है उससे ढाई गुना ज़्यादा हमारे यहाँ मतदान किए, और पॉपुलेशन जो हमारी है उससे दुगनी है, जिसमें बच्चे मतदान कर नहीं सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात। दूसरी आपको एक चीज़ और क्लियर कर दें कि जो जी ट्वेंटी के अलावा जो यूरोप के देश हैं और अफ्रीकन देश, उनकी जितनी पॉपुलेशन है उससे डेढ़ गुना ज़्यादा हमारे यहाँ लोगों ने मतदान किया। वर्ल्ड का सबसे बड़ा मतदान है, जो इतना बड़ा संपन्न होना बहुत बड़ी बात है। दूसरी आपको बता दें, सबसे बड़ी बात है, और राष्ट्रों का चुनाव इतना निष्पक्ष नहीं है। अमेरिका में डायरेक्ट राष्ट्रपति चुनते हैं, हमारे यहाँ ऐसा नहीं। हमारे यहाँ विधानसभा, सभासद, विधानसभा, सभासद मिल के चुनते हैं, फिर सभासद भी एमएलसी चुनता है। ताजुब ये सभासद भी एमएलसी चुनता, फिर राज्यसभा तक उसकी पहुंच होती है। हमारे यहाँ टीचरों के लिए अलग है, टीचर्स भी चुनते हैं। और आपको बता दें कि एमएलसी भी हमारे यहाँ मंत्री बनता है। उच्च सदन और निम्न सदन दोनों है। जो लोकसभा सदस्य जीत के जाते हैं वो हमारे यहाँ निम्न सदन के माने जाते हैं, निम्न सदन। इनसे भी ऊपर लोग होते हैं जो राज्यसभा के होते हैं, उनको सम्मान दिया गया, उनका छः साल का कार्यकाल है, जबकि लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल मैक्सिमम फाइव ईयर्स है। तो हमारे यहाँ का जितना ट्रांसपेरेंट व्यवस्था है। दूसरी, हमारे यहाँ सांसद चुनते हैं, सांसद प्रधानमंत्री नहीं नेता चुनते हैं। नेता जो है उसमें प्रधानमंत्री सब नहीं लिखा था, नेता के बाद राष्ट्रपति बुलाता। तो हमारे यहाँ का जितना लोकतांत्रिक प्रक्रिया है और इतना बड़ा संपन्न होना जो अपने आप में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। दूसरी जो सबसे बड़ी बात वो ये है कि 2019 में 540 जगह पुनर्मतदान हुआ था। 2009 में, इसके पहले आपको बताना है 2004 में हजारों जगह पुनर्मतदान हुआ था। 2004 में आपको मैं बता दूं कि लगभग 11,000 जगह पुनर्मतदान की मांग की गई थी कि उसमें बेईमानी की बात कही गई। उन्नीस चौरासी में भी कि तमाम जगह मांग हुई थी, लगभग सोलह हज़ार जगह पुनर्मतदान की, उसमें ओपन आरोप लगे थे कि बूथ कैप्चरिंग हुई, बैलेट बॉक्स पकड़ के लोगों ने वोट डाले, ये ये नहीं, हर संसदीय क्षेत्र से लगभग शिकायतें आई थी। परंतु अब देखिए क्या पोजीशन, अब ये पहला चुनाव है जो वर्ल्ड का चुनाव है जिसमें सिर्फ आपको बताना है थर्टी नाइन जगह, सिर्फ थर्टी नाइन चालीस से कम इतनी जगह पुनर्मतदान हुआ है, जबकि अमेरिका में भी मतदान होता है, वहाँ पर बात होती है, सब जगह इंग्लैंड में भी पुनर्मतदान, कई जगह गड़बड़ियाँ। इससे साफ है कि हमारे यहाँ निष्पक्ष रूप से हुआ कि थर्टी नाइन जगह ये पहली बार, इसके पहले पाँच सौ चालीस दो हज़ार उन्नीस में हुआ था, दो हज़ार चौदह में और ज़्यादा था, दो हज़ार चार में और ज़्यादा था मतदान हुआ, ईवीएम में धांधली हुई है, तो ये बात बिल्कुल निकल के आ गई, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब विपक्षी दल जरूर ये सुनने में आ रहा है, उनसे जो सूत्रों से खबर मिल रही है कि वो आंदोलन छेड़ने के चक्कर में है, चूँकि हार के बाद वो क्या करें, इस कारण वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। अभी अखिलेश ने भी बहुत कुछ बोला है कि बड़ा ही अनियमितताएँ हुई, नोटबंदी, ये सब नोटबंदी दो हज़ार सत्रह से पहले है, उसी के बाद विधानसभा चुनाव हुए थे और अखिलेश बुरी तरीके से हार गए थे, Yogi बन करके आए थे। मगर मुद्दे सिर्फ इसलिए उठाए जा रहे हैं निराशावाद। इसके अलावा आपको बतला दें, अब देखिए जो एग्जिट पोल की बात है, दो हज़ार उन्नीस में जिनके एग्जिट पोल हुए थे वो चार लोगों के लगभग सही रहे, जिसमें दो लोगों के बिल्कुल एक्यूरेट सही रहे, सिर्फ एक सीट का अंतर आया, सिर्फ एक सीट का अंतर आया। आप देखिए कि इंडिया टुडे एक्सिस ने उस समय तीन सौ बावन सीटें बताई थी एनडीए की, और जो यूपीए मतलब जो इस समय इंडी गठबंधन है उसकी नाइन्टी थ्री बतलाई थी, उसकी नाइन्टी थ्री बतलाई थी, और इंडिया गठबंधन की उसकी एनडीए की उस समय थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू बताई थी, थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू। सिर्फ एक सीट का अंतर हुआ, सिर्फ एक सीट का अंतर हुआ। इसके अलावा न्यूज़ ट्वेंटी फोर चाणक्य का भी बिल्कुल सटीक हुआ था, तीन सौ पचास बताया था, सिर्फ दो सीटों का अंतर हुआ है एनडीए का, और पिचानवे सीटें कांग्रेस गठबंधन की बताई थी, नियर अबाउट इतनी ही आई, सिर्फ दो सीटों का अंतर हुआ। ये दोनों सर्वे ने इस बार फिर सर्वे दिया है, वो भाजपा के गठबंधन को चार सौ के करीब बतला रहे हैं। ये सुन करके इनको बड़ी निराशा है, हालांकि पिछली बार भी इनका बिल्कुल आंकलन सही रहा। इसके अलावा न्यूज़ एट्टीन I P S O S O S का थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स बताया था और कांग्रेस का एट्टी टू बताया था, ये भी लगभग पंद्रह सीटों के के प्लस माइनस पे एनडीए का ये भी सही निकला। वहीं पे बीडीपी एसोसिएट का 333 बताया था एनडीए गठबंधन को 333 और 350 के लगभग आई थी, तीन सौ बावन के लगभग। 115 कांग्रेस की बताई थी, परंतु उससे 15 कम थी। दूसरी आपको बताना है, सुदर्शन चैनल का भी 2019 में 313 एनडीए को बतला रहे थे, हालांकि एनडीए को उससे ज़्यादा मिली थी और कांग्रेस को एक सौ इक्कीस। मगर ओवरऑल आप देखिए जो इंडेक्स आ रहा सभी उसका वो आ रहा है, BJP का आ रहा 400 के लगभग एनडीए गठबंधन का, और जो उनका कांग्रेस का है वो आ रहा 100 के आसपास। अब देखिए क्या है, कई रिकॉर्ड कांग्रेस के टूटने जा रहे हैं अभी तक के इतिहास के। नेहरू जी तीन बार प्रधानमंत्री बने थे, पहली बार वो चुने नहीं गए थे, सरदार पटेल चुने गए थे, परंतु उनको गांधी जी के आशीर्वाद से बना दिया गया। मोदी जी चुने गए। मोदी जी की सबसे बड़ी बात रही कि मोदी जी तिवारा बनने जा रहे हैं प्रधानमंत्री, सभी सर्वे का ये कहना। उसके अलावा आपको बता रहे हैं सबसे दमदार 10 साल बाद भी सब कुछ में नज़र आ रहे हैं, जैसे सब कुछ वही हो, ऑल इन ऑल। ये एक बहुत बड़ी बात है। नेहरू जी का ग्राफ गिर गया था 62 में, ये पोजीशन थी कि नेहरू जी की को बहुत शर्मिंदगी झेलनी पड़ रही थी, ये पोजीशन है उन्नीस सौ चौरासी में और 2024 20 साल बाद बिल्कुल वही पोजीशन आ गई है। BJP उस रिकॉर्ड को भी तोड़ने जा रही है। उन्नीस सौ चौरासी में जो कांग्रेस थी, अब की भाजपा में समानताएं कितनी है। तब 400 पार का नारा था, आज फिर भाजपा ने 400 पार का नारा हासिल कर लिया। उस समय ये पोजीशन थी 23 राज्यों के केंद्र शासित प्रदेशों में में कांग्रेस का कब्जा था। आज यही पोजीशन है कि भाजपा का कब्जा कब्जा तब मध्य प्रदेश की 40 सीटें थी, मतलब उसमें वो जुड़ा हुआ था छत्तीसगढ़, 40 सीटें थी, 40 में मध्य प्रदेश में 38 सीटें कांग्रेस को मिली थी, राजस्थान की 25 सीटें कांग्रेस को मिली थी, हरियाणा की 10 सीटें कांग्रेस को मिली थी, delhi की 7 सीटें कांग्रेस को मिली थी, हिमाचल की 4 सीटें कांग्रेस को मिली थी और यूपी की पचासी में तिरासी सीटें कांग्रेस को मिली थी। दो सीटें ये हारे थे कांग्रेस, जिसमें एक सीट में फर्रुखाबाद से दयाराम शाक्य जीते थे और चौधरी चरण सिंह बागपत से जीते थे। तब भी आप देखिए कि तब भी BJP से इससे ज़्यादा स्ट्रांग जा रहे। बिहार झारखंड में चौवन में से 48 सीटें मिली थी भाजपा को, जो है उसमें बिहार की पूरी में सिर्फ एक सीट कम थी, 39 थी, जबकि 40 में। तो तब से आप देखिए भाजपा ज़्यादा मजबूत है। महाराष्ट्र में 48 में से 43 मिली थी, आज भी जो इंडेक्स आ रहा है ऐसा ही आ रहा। गुजरात में 26 में से 24 मिली थी, अभी तक गुजरात में करीब पाँच चुनाव में BJP पूरी की पूरी सीटें जीती, पूरी पूरी, मतलब एक भी कम नहीं हुई। कर्नाटक में 28 में से 24 मिली थी भाजपा को, छब्बीस मिली थी और वहीं उड़ीसा में 21 में से 20 मिली थी, जबकि भाजपा गठबंधन को पूरी पूरी सीट। कुल मिलाकर के कि दो हज़ार चौरासी का भी रिकॉर्ड टूट रहा है, उन्नीस सौ चौरासी का रिकॉर्ड दो हज़ार चौरासी में टूट रहा है। और कुल मिलाकर के जो स्थितियां हैं वो भाजपा की और बहुत ही मतलब अच्छी जा रही है मोदी जी की। अब आपको बताना है, संविधान बचाना का जो बचाने का जो राहुल ने नारा दिया था वो भी बेकार गया, सारे विपक्षियों का नारा बेकार गया। कुल मिला के मोदी की गारंटी शायद सब पे भारी पड़ी। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।